सब्सक्राइब दोस्तों मेरे पास एक इसम आया है यह टाटा नैनो में भी लगता है और आर्सी तू अंडेड में भी लगता है और ब्यूक में भी लगता है बहुत सारे गाड़ियों में यह वाला इसम लगता है ठीक है और अपने बहुत सारे भाईयों को दिक्कत आती है इसम को आन करने का कैसे आन करना है कभी कभी क्या होता है इसम का पिनोट मिलता नहीं है तो मैं कैसे इसको डेग्नोस करता हूं इसम को पिनोट कैसे में बनाता हूं मैं खुद कैसा इसम को आन करता हूं वह आज हम आपके बा ह дорग करेंगे तो मैं कैसे मेरे तरीखेसें में कैसे में Minister पिननो्ड बनाता हूँ क्या लोग कया है हर गया है क्ली को कहिसे करना है उन्मailed ब्रबता ओंगा मेरे दो य हमने यह इसम नहीं हो रहा है किन नहीं हो रहा है कि किस ठीक है इंजक्टर कॉयल का कैसा होगी यह सब आपके तरीचे से आपको थोड़ी नॉलेज रखनी पड़ती है और आपके पास डेटा होना चाहिए डेटा रहेगा तो बहुत अच्छे तरीचे से आप खुद बिना किसी की हेल्प के आपको इसका पिनोट बना सकते हैं ठीक ह और LGBT को इसे मैं आपको बताओंका यह he Declaration को अपने को उसे कोई मतलब ने अब को आण करने का क्या सिस्टम है न bubb को वियूह यह सब्सेफ्वना करने के लिए एक नेगेटीव चाहिए एक फॉस्टीव चाहिए और एक पाजिटीव चाहिए और फाजिटीव चाहिए ज़सी स को positive चाहिए एक negative चाहिए ठीक है ECM को on करने के लिए और ECM को scan करने के लिए एक can high एक can low चाहिए तोटल 5 वयर आपको चाहिए प्रॉपर आप ECM on कर सकते हैं और diagnose कर सकते हैं ठीक है अभी मेरे पास इसका पिन्मोट नहीं है मान के चलो एक्सम्पल मानगे चलो अभी मेरे पास इसका पिणोट नहीं है अभी में क्या तरीफे से यह इसें को और अशेंक को European अश्म अश्म अगंशा में नहीं हो रह धालगा की कोशिश करूँ सेंगा कैसे बहुते होंगा पाजिटीव लिगेटीव नगेटीव नगेटीव दो पाजिटी इसको फेंदावाट करूए किदर है मेरा ठीक है मेरा हो गया यह जो इसन की जो सेड़ की के जो कार्मरत लेति है इता है अपको इधर से दार यह अंदर आप अब inanical इतना ओमार्म Бог पके अंदर यह 12 बोलं का केपासीट रहे डिके अभी मैं क्या करोंगा सबसे पखले को फैंड आट करोंगा sebelum कि यह जो मेरा रहता है यह से जो केपैसिट रहे केपैसिट के बाजी में जो लखी रहे ब्लैक क्लार का यह रहता है मेरा नेगेटिव यह रहता मेरा पाजिटिव ठीक है इधर आभी में ग्राउंड को लेता हूं और तीसरा पीन और चौथा वी म पिचाहिए आट चेन गालोत अब मेरे को यह दूसरी फिंड पहली पिंड छोड़के जो इसकी बाजू की पिना यह जोट दो दूसरी पिन्य वह ग्राउन मेरे को अंदर के पास मिल रही है ठीक है देखो अंदर मेरे केप्राइटर का जो नेगेटिव पॉइंट है इस जगा पर मुझे मिल रही है नेगेटिव मिल रहा है तो अभी मैं क्या करूंगा नेगेटिव एक नेगेटिव की वहर ले लेता हूं कि थोड़ा वीडियो बहुत लंबा होने वाला है आप देखेंगे तो बहुत कुछ इसके अंदर सिखने को मिलेगा कैसे आप खुद इसका पिन्नोड बना सकते हैं ठीक है यह नहीं मेरा जो यह ग्राउंड कैन बक्स का अपना ग्राउंड की वह रही है दो नंबर का जो ग्र करेकर लोई इसका तो ग्रोंड नागेटीव मेरे कुम मिल गया ह्यले कुछ हाई पाजीट्यों रहा है यह मेरी पिन है आपस में कनेक्टिविटी कि आर यह यह बारा वोल्ड से आन होता है कि पैसे टुझे बारा वोल्ड से आन होता है वह इधर यह सिस्टम इधर से आप टेस्टिंग करेंगे तो आप गवे जाओ यह मालूम नहीं पड़ेगा आपको मालूम होना चाहिए यह बारा वोल्ड से आन होता है यह आपको मालूम मेरे को मालوم है इस बारा और वोल से अपरेट हो रहा हूँ ही इधर बार्र पोस्थी इस है तो अभी मैरे को बार वोल डेट्स ऐसे डिट्ञव रही है मेरे मेरे जो आ रही है एक डो तीन चार नमबर की पिन अपने को मिलेगी 1234 नमबर की पिन यह हो गई अभी मैं क्या करूंगा 12 जो डेरेट है वो चार नमबर की पिन में लगाऊंगा ठीक है यह दो एक पाजिटिव एक नेगेटिव हो गया अभी जो है जैसे आप चाहिए आन को रोगे उस पर आपको power supply चाहिए ठीक है वो आपको कैसे find out करना है जो आपकी system IC रहती है system IC में देखो मेरा पास का diagram है यह डेटा मेरा पास है अभी मैं क्या करूँगा यह जो position है मैं इस position पर रखके लेता हूं अभी देखो पहली पिन छोड़के दूसरी पिन और तीसरी पिन तीसरी पिन पर मेरा आ रहा है 12 जैसे ignition आन करूँगा वो मेरे को मिल रहा है 12 अभी मैं 123 तीन नंबर की पिन से connectivity चक करूँगा एंह स्वारी दूसरी नंबर की पिन यह आ रही है हम इदर देखो जो वय यस नंबर की जो फिन है यह 12 FRE इख चैना की पिन और अपका यह यह फिस पॅगया यह तो और यह कहीम कर और नहीं मिलेगी क्यूंग इसके इनदर एक transfer आपको रस्टे में मिलेगा यह रिजिस्टर में इधर लूँगा ठीक है यह रिजिस्टर इधर ले लिया और यह रिजिस्टर को छोड़ के यह जो मैं रिजिस्टर है रिजिस्टर को छोड़ के इसके बाजू से में कनेक्शन लूँगा इसका इधर ठीक है इधर से हमें कनेक्टिविटी चक करूंगा कनेक्टिविटी सीधा अपने इसे में कि पिन नंबर कि यांग वाएगी रिजिस्टेंस को छोड़ के इसके बाजू से में कनेक्टिविटी लेता हूं तो नीचे से चार नंबर की पिन पे सी कनेक्टिविटी मिल रही है यह मेरा हो गया 12 इगनिशन ठीक है अभी मैं क्या करता हूं इगनिशन बार और इगनिशन गुए इधर लेता हूं एक दो तीन सब्सक्राइब करने के लिए अभी मैं क्या करता हूं अभी मेरे पास का डेटा है ठीक है इसके अंदर साफ सब लिखा है पिन नंबर 48 और पिन नंबर 47 यह रहती है कैन लो और कैन है अभी मैं लेता हूं पिन नंबर 48 पिन नंबर 48 लेता हूं ठीक है अभी देखो 52 51 5049 यह मेरी आती है पिन नंबर 48 कैन लो ठीक है अभी मैं कैन लो इधर डेरेट लेता हूं कि यह डेरेट आएगी रिजिस्टेंस शायद नहीं आएगा कि इस जगाए पर मुझे मिल रहा है कि दो पिन नंबर 48 पिन नंबर 48 अभी में लिएंगा 52 51 के लाइन हो गई और अपना 5049 अपना एमस्यू का पांच वर्ड रेफरेंस हो गया और 58 यह एग दो तीन चार पांच पांच नंबर की पिन जो है मेरी कैन लो है एग दो तीन चार पांच कि यह दो तीन चार पांच इदर से में ले लता हूं पहले कहीं पर में कुनेक्टिविटी पर ले लता हूं हाँ इस जगापे मेरे को मिल रही है क्योंकि डेग्नोस करने में थोड़ा एजी रहेगा अभी दो पहली लाइन दूसरी लाइन में पहली जो पिन रहती है वो मेरी हो गई क्यान लो ठीक है क्यान लो अभी मैं यह भी मेरे को फेंड़ोड हो गया क्यान लो अभी मैं लगाऊंगा क्यान लो कि यह मेरी क्यान लो की वेर है अभी मैं पहले जो उपर की लिएन छोड़के जो नीचे पहली लेने वह हो गई मेरी क्यान लो और थेस्थह और मेरी 47 जो हो गई वह क्यान हाई हो गई अभी हमने इसको टेस्टिंग किये थे अभी मेरी 47 जु हे वो Okay FREE और मेरी कन है की यह पोई कई यह तर लेता हूं और मेरी कंटिवी चेकर व Ale तो किदर आ रहे है है तो पहली डूरी नहीं गैंप इसकेन नीचे की जो पहली पिन वो होगा क्यां होगा इसे नीचे कीolor हो गई ऑर कैन है अपनी हो पहली पिन है यह मेरा गमप्लीट डेयक्नोस करने का तरीख और वबिद परसकते हैं मगर आभी फिलाल वक्त को मैं ECM को आन करने का तरीखा बता रहा हूँ आप देख सकते हैं आपके पास ऐसा डेटा होगा तो आप बड़े आसान से डिग्नोस कर सकते हैं अलाएंके मुझे दिमाग में ही है 4004849 की जो IC रहती है उसके अंदर से कितनी नंबर पे पासिटिव निकलेगा कितनी नंबर पे नेगे ट्यूब निकलेगा नेगे मैन रिले के लिए और जो कोईल एकने हैं उसके कौन सी पिन है वो सब मुरे को ऐसा ही दिमाग में रहते हैं तो यह तरीखे से मैं डिग्नोस करता ह gratuit मैं क्या करूँगा पिनोट सब लगा दिया अभी मैं स्कैन करने की कोशिश करूँ तीक है यह अपने खुद के तरीखे से हम इसको कोई भी आप ECM ले लो कोई भी आप इस अपके खुद के हिसाब से आप बना सब्सक्राइब है किया मेराई सकी हम मैं सब्सक्राइब और्धनर देख सुष say यह ECM मेरा केम्निकेशन हो चुका है तो यह तरीखे में से हम ECM को डेग्नोस करते हैं और यहीं तरीखे में इस हम का खुद ECM को आनुकरने का पिन्ोट हम खुद बनाते हैं तो थोड़ा ज्यादा मुश्किल ने हैं थोड़ा आपको एक्टरा दिमाग बगा कि आप काम कर सकते कोई भी ECM हो वर्ल्ड का कोई भी ECM हो थेरी सारी की सारी एक ही रहती है थोड़ा आप उपर निचे लेके आप काम कर सकते एक इसेम की बात नहीं कर रहा हूं अप मेटर भी आन करना है ECM भी आन करना है WCM भी आन करना है तब भी आप आन कर सकते हैं आपके हिसाब से आप खुद महनत करेंगे तो आपको सफल कामिया भी जरूर मिलेगी ठीके फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें श देखने से आपको अंदाजा लग जाना चाहिए यह बारा ओल्ड कि फील्टर होए के पैसिटर है या पाइन चुलगा के पैसिटर यह आपको मालूम होना चाहिए ठीक है तब जाके आप डेग्नोस कर सकते हैं जो इसके अंदर आपको पूरा डेटा रहता है जब तक आपका आपके पास डेटा नहीं रहेगा आप डेग्नोस करीन पहुए प्रॉक्पर आपके पास डेटा होना चाहिए देख सकते एंगिशन वर इगणिशन काईल टू इगनिशन काईल फूर जो मेरी पिन नमबर 33 है वह इगनिशन काईल की जाए इसके बीच में एक रिजिस्टर से आपको मिलता है इसके बाजू से आप टेस्टिंग करेंगे तो आपको वह कनेक्टिविटी ट्रेसिंग करने में असानी होगी देखो अभी मान के चलो आपका एक नंबर का काम नहीं कर रहा है ठीक है यह तो जाएगा आपका डेरेट इंग्जेक्टर हो गया यह आपको डे पूट कौन सा है यह भी आपको बहुत अच्छे तरीके से मालूम होना चाहिए मेरा आउटपूट है आउटपूट मेरा पिन नमबर टू से निकल रहा है ठीक है पिन नमबर टू को आउटपूट निकल रहा है इसम से बाहर निकल रहा है ठीक है यह हो गया और दूसरा जो रहता है जो पाओर ऐसी सो निकलता है इसके बीच में एक डिस्कंट सारी है इदर से आपको इंद करना है और इंदर से आप दर्टेस्टिंग करेंगे तो नहीं आएगा और इंदर से लेके जो घिंद रथा कब्वार्ट से लेकर आपको पिन नंबर है पहली पिन फिन इदर को आपको देखना रहता है तब जाके आपको इसका मुल गया है मरत मुल्म हो गया मेरे को यह मालूम हो गया है यह जो यह सिस्टम जो यह सर्कीट है circuit मेरी OK है ऐसा ही हम कोई भी ECM हो या कोई भी component हो तो हम ऐसा ही testing करते हैं हम मैं ऐसा लेके direct इधर से testing करूँगा तो कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगी तो उसके बीच में रिजिस्टंस जो आती है तो आपस में इसकी connectivity नहीं मिलती है यह हमारा सिस्टम रहता है इसम को डाइग्नोस करने के लिए तो ऐसा ही आप कोई भी ECM हो तो सबसे पहले आप अराम से आपके हिसाब से पिनोट बना सकते हैं आपके खुद के हिसाब से पिनोट बना सकते हैं और कोई भी सरकीट आपका काम नहीं कर रहा हो या खुछ भी काम नहीं कर रहा हो तो आपको component की पहचान होनी चाहिए कौन सा component मेरे किस लिए यूज में लिया गया है और उसके बाद आपको आती है tracing की जब तक आप tracing सही तरह से tracing नहीं करोगे तब तक आपको मैं लिखके देता हूँ ECM का काम आप perfect कर ही नहीं पाऊगे tracing सबसे पहले हमारी line के अंदर tracing ही main point रहता है tracing के अला बिना आप कुछ काम नहीं कर सकते tracing और next और यह कोई भी ECM आप ले लो उसके अंदर आप एक कोई एक दिन आप सही इसकी value पहचान लोगे ना ECM के अंदर मानों आपके पास एक ECM आया है यह ECM आपका बन पड़ा है या खराब पड़ा है या कुछ काम नहीं कर रहा है आप testing करते जाओगे इसकी resistance की value इसकी resistance की value इसकी resistance की जालो जिस दिन आपको एक resistance भी quality मिल गया ना तो आप समझ जाओ आप perfect काम होले बन के ही रहोगे बिना जब भी आप ECM को diagnose करते रहोगे जब तक आप एक resistance आप find out में नहीं लेते तब तक आप कुछ भी काम नहीं कर सकते पहले आपको resistance जो उड़े हैं या खराब हुए हैं उनको find out करना रहता है सबसे पहले आपको resistance की value और वो जो fault है नहीं है वो आपको मालूम रहना है और उसके बाद tracing ट्रेसिंग एक और दूसरा resistance और तिसरा आपका आपके खुद के हिसाब से कैन लो कैन है पाजिटिव नेगेटिव आपके खुद के हिसाब से बिना किसी help के आप बना लोगे तो कोई आपका पास ऐसा ECM नहीं है बनी नहीं सकता मैं चालेंज के साथ बोलता हूं 101% आपके पास ECM बनेगा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर कर करें और वीडियो में कमेंट्स में बताइए ऐसा वीडियो आपको अच्छा लगा या नहीं लगा थैंक्स पॉर वाचिंग